C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा सात के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग दो।
Apni Zaban, सातवीं जमात के लिए Urdu की दरसी किताब।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग दो का चौथा सबक।
सबक नंबर चार। Garmi ka mousam. Nazam निगार Ismail Meeruti. सफ़ा नंबर तेईस।
मई का आन पहुँचा है महीना, बहा चोटी से एड़ी तक पसीना। बजे बारह तो सूरज सर पे आया, हुआ पैरों तले पोशीदा साया। चली लू और तड़ाके की पड़ी धूप, लपट है आग की गोया कड़ी धूप। ज़मीं है या कोई जलता तवा है, कोई शोला है या पछुआ हवा है।
सफ़ा नंबर चौबीस।
दरो दीवार हैं गर्मी से तपते, बनी आदम हैं मछली से तड़पते। न पूछो कुछ गरीबों के मकां की, ज़मीं का फर्श है छत आसमां की। न पंखा है न टट्टी है न कमरा, जरा सी झोपड़ी मेहनत का समरा। अमीरों को मुबारक हो हवेली, गरीबों का भी है अल्लाह बेली।
सफ़ा नंबर पच्चीस। मानी याद कीजिए। पोशीदा,
छिपा हुआ,
तड़ाके की धूप,
बहुत तेज धूप, चटखा देने वाली धूप।
शोला,
आग की लपट,
पछुआ हवा,
पश्चिम की तरफ से चलने वाली हवा, गर्म हवा।
बनी आदम,
आदम की नस्ल,
फर्श,
बिछौना, बिस्तर।
समरा,
फल, हासिल।
टट्टी,
बांस या सरकंडों की बनी हुई आड़ जो बतौर दीवार खड़ी की गई हो।
हवेली,
बड़ा सा मकान।
अल्लाह बेली।
अल्लाह मालिक, अल्लाह निगहबान।
सोचिए और बताइए। सवाल एक।
Garmi ka mousam किस महीने से शुरू होता है?
सवाल दो।
दिन के किस हिस्से में गर्मी की शिद्दत ज्यादा होती है?
सवाल तीन।
लू कैसी हवा को कहते हैं?
सवाल चार।
तड़ाके की धूप से क्या मुराद है?
सवाल पाँच।
मछली से तड़पने का क्या मतलब है?
सवाल छः।
गरीब लोग गर्मी में किस तरह गुजारा करते हैं?
सवाल सात।
पछुआ हवा को शोला क्यों कहा गया है?
सफ़ा नंबर छब्बीस। अशार को मुकम्मल कीजिए। एक, बजे बारह तो सूरज सर पे आया, खाली जगह।
दो, खाली जगह, कोई शोला है या पछुआ हवा है।
तीन, न पूछो कुछ गरीबों के मकां की, खाली जगह।
चार, खाली जगह, जरा सी झोंपड़ी मेहनत का समरा।
पाँच, अमीरों को मुबारक हो हवेली, खाली जगह। दिए हुए लफ्ज़ों को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
लपट,
समरा,
मेहनत,
मुबारक।
तवा,
इन लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए।
पोशीदा,
धूप,
शोला,
फर्श,
गरीब,
आसमान,
गर्मी।
अमली काम।
इस Nazam को याद कीजिए और इसका मतलब अपने लफ्जों में लिखिए।
गौर करने की बात।
दोपहर के वक्त 12 बजे के करीब जब सूरज सर पर होता है और सबसे ज़्यादा गर्मी भी उसी वक्त सूरज से निकलती है, उस वक्त अगर कोई खुले आसमान के नीचे खड़ा हो तो उसका साया ज़मीन पर नहीं पड़ता। इस मिसरे में उसी हकीकत की तरफ़ इशारा है। हुआ पैरों तले पोशीदा साया।
इसी के साथ Apni Zaban भाग दो का चौथा सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक पाँच आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.